नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने @currentheaven के यूट्यूब चैनल पर। चलिए आज हम लोग हिंदी का नेक्स्ट टेस्ट को ध्यान से करेंगे और इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से करिएगा। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम के, अ, टेलीग्राम के ग्रुप में मिल जाएगा, या फिर पहले तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। सारे बच्चों से यही कहूँगा कि भाई आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। मैं एक ही दिन में, एक ही दिन सारे के सारे मैं जितने पढ़ा दिया हूँ, जितने टेस्ट सीरीज करा दिया हूँ हिंदी का, अनेक सब्जेक्ट का भी होगा धीरे धीरे। अभी फिलहाल में हिंदी का मैं सोच रहा हूँ कम से कम पचास साठ टेस्ट हो जाएँ, जिससे आपको आसानी हो। और यहाँ से बाहर नहीं जाने वाले हैं, ये चुनिंदा टेस्ट होते हैं, आप इसको ज्वाइन करिए। और रोज़ दोपहर में बारह बजे एक क्लास होता है मैथमेटिक्स का, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। और UPTET का बिल्कुल फ्री आपको पूरा सिलेबस मैंने करा दिया है, प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, या फिर इसके डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा आपको, तो वहाँ से आप ले सकते हैं। चलिए मैं इसके साथ साथ कुछ प्रश्न भी बोलता रहूँगा, उसको भी ध्यान से आप सुनते रहिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है, आज पहले मैं बता देता हूँ आपका किससे है यह प्रश्न। यह है आपके वाक्यांश के लिए एक शब्द है, है ना, इसको ध्यान देना है। जूतियों में दाल बांटना का मुहावरे का क्या अर्थ होगा बताइएगा। जूतियों में दाल बांटना, दुखी होना होता है इसका मतलब, अपमान करना होता है, चापलूसी करना होता है, फिर लड़ाई झगड़ा हो जाना। तो पहले का उत्तर है लड़ाई झगड़ा हो जाना भाई। जूतियों में दाल बांटना मतलब लड़ाई झगड़ा हो जाना। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। घड़ों पानी पड़ना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? घड़ों पानी पड़ना, घड़ों पानी पड़ना, भाई घड़ों पानी पड़ना आप कहते हो ना कि भाई कैसा व्यक्तित्व है इसका, यानी कि घड़ों पानी पड़ना का मतलब होता है लज्जित हो जाना, अपने व्यक्तित्व पे वह कायम न रहना, है ना चीज़ें। अगर मैं कह दूं दूसरे की बुराई खोजने वाले को क्या कहते हैं बताना जरा, परछिंद्रावंशी कहते हैं। अच्छा सफ़ेद कमल क्या, सफ़ेद कमल का मतलब क्या होता है? सफ़ेद कमल, मैं जो चीज़ बता रहा हूँ ये कहीं ना कहीं पूछा गया है, आपके सारे एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाले भाई। अरविंद कहते हैं, क्या कहते हैं? सफ़ेद कमल को अरविंद कहते हैं। अच्छा जो जानवर पाले जा सकें उसे कहते हैं पालतू, बिल्कुल। अच्छा मुहावरे भी मैं बोलता चलूँगा, ये वाक्यांश के लिए एक शब्द मैंने बोल रहा था, तो जिससे कि आपको दोनों चीज़ें ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न आते हैं आपके ना। चलिए अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, कहते हैं ना जहाँ न पहुँचे पानी वहाँ पहुँचे वाणी। वाणी एक चैनल है, उसको छोड़ के चलना है। जहाँ न पहुँचे रवि वहाँ पहुँचे कवि, ये चीज़ें बताइए। तीसरे का उत्तर क्या होगा? डी, यानी कि कवि बहुत ही कल्पनाशील होते हैं भाई, याद रखेंगे कवि जो होते हैं बहुत कल्पनाशील होते हैं भाई। देखिए बहुत तर्कशील होते हैं, कोई मतलब नहीं, प्रणव होते हैं गलत, विवादशील होते हैं गलत, मतलब कि यही आपका परफेक्ट आंसर है, तो यही उत्तर होगा। अच्छा मैं एक प्रश्न पूछ रहा हूँ, आप लोग सभी लोग बताएंगे। आस्तीन का सांप होना, आस्तीन का सांप होना का मतलब क्या होता है? कल तक मैं आ, पता है कि नहीं, इसका मतलब पहले बता दो, आस्तीन का सांप होना का मतलब क्या होता है भाई? विश्वासघाती होना, विश्वासघात करना, दूसरों से पहले तो मीठे मीठे बोलो, वो मतलब कि बहुत सारी चीज़ें आशाएं दिला दो, फिर उसके बाद उससे उसके साथ विश्वासघात करो जो वो कभी सोचा भी ना हो, है ना, ऐसा काम करना। अच्छा एक बताना, आसमान से बातें करना, आसमान से बातें करना, बहुत सारे लोग कर रहे होंगे आसमान से बात भाई, आसमान से बातें करना, आसमान से बातें करने का एक और पूछ लेगा अगर आपसे, आकाश में बातें करना तो बहुत ऊंचा होना, यानी कि बहुत ऊंचा होना, तो आप पढ़ोगे लिखोगे तभी तो ऊंचा बनोगे भाई। चलो नेक्स्ट, इसका उत्तर डी होगा। अगले प्रश्न पे आ जाते हैं। अगला प्रश्न देखिएगा आप सभी क्या है, पढ़े फारसी बेचे तेल, पढ़े फारसी, पढ़े फारसी और बेचे तेल, इसका अर्थ क्या होगा? यह देखो कुदरत का खेल, है ना, पूरा का पूरा यह है, ए पढ़े फारसी बेचे तेल, यह देखो कुदरत का खेल, है ना, होता है ना। बताइए इसका पहले उत्तर बताइए फिर मैं बताता हूँ। बी होगा, योग्यता होते हुए भी विश्व विवशता के कारण निम्न स्तर का कार्य करना, है ना, यह चीज होता है, इसका अर्थ यह होगा, यानी कि योग्य जिस काम के लिए वो बना है उस काम को ना करना, उससे निचले काम को करना, है ना, समझ रहे हो ना। देखते हो ना जैसे जैसे अभी हाल ही में या फिर आपको न्यूज़ सुनते होंगे बीटेक वाले ने चाय बेचा, कोई गुप्ता करके है, और अभी आपने देखा कि बीटीसी वाले जो छात्र और छात्रा हैं वह एक तरह से पकौड़े का ठेला लगा लिए, लिख दिए भाई मैं बीटीसी किया हूँ, मैं बीएड किया हूँ, इस प्रकार से चीज़ें सामने लिख कर आते हैं ना, तो इसका उत्तर भी होगा। तो वही चीज़ है जो दिखाए बोला जा रहा है यहाँ पे। कपटी मित्र किस मुहावरे का ही सही अर्थ है, बताइए। कपटी मित्र, कपटी मित्र का मतलब क्या होगा? काठ का उल्लू होना, गलत भाई, यह नहीं होगा। अक्ल का दुश्मन, आस्तीन का सांप भाई, यही होगा कपटी मित्र, यानी कि पता ही ना चलना कब डस ले। अभी सामने तो बैठा है सही सलामत और सही सही बातें कर रहा है, लेकिन बाद में अब पीछे क्या, पीछे तो ये गलत गलत बातें कर रहा है, मतलब कि भाई यह गलत, यह ऐसा है वैसा है, इसको भाई यहाँ से ये जब जाएगा तो इसके साथ इसके बैग में जो जो चीज़ें होंगी सब छीनना है मुझे, ये बहुत ही तेजुखा बनता है, ये सारी चीज़ें है ना। तो पीठ पीछे बोलना, आस्तीन का सांप होना, जो आपको पता भी नहीं है, आपके सामने मीठा बन के बोलेगा और बाद में समझ रहे हो घिसका देगा भाई, सल्टा देगा आपको, तो समझ के रहना है। अदृश्य शत्रु अर्थ के अनुरूप उपयुक्त मुहावरा है, तो बताइए क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर क्या हो जाने वाला है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का उत्तर मीठी छुरी, है ना, मीठी छुरी बता देना। अदृश्य शत्रु मतलब जिसे आप देखे भी ना हो, इसके लिए जो उपयुक्त मुहावरा क्या है, मीठी मुठी, मीठी छुरी। ठीक है, पेट में दाढ़ी भाई कुछ नहीं होता इसका, यह आस्तीन का सांप मैंने बता दिया। पीठ में दाढ़ी मतलब कि दूसरा कुछ है इसका, इन दोनों का मतलब, और इसका मतलब यही है अदृश्य शत्रु, ठीक है ना। अच्छा एक क्वेश्चन बताइएगा आप सभी लोग, यह वाला बताइए भाई, आंखें तरसना, आंखें तरसना, आंखें तरसना, इसका मतलब क्या है? देखने को इच्छुक होना, है ना। जैसे आंख चुराना, छिप जाना होता है इसका मतलब। आंखें फेर लेना का मतलब होता है प्रतिकूल हो जाना। एक बहुत ही अच्छा पूछा गया था लोअर सबऑर्डिनेट में, आंखों में चर्बी चढ़ाना, आंखों में चर्बी छाना, है ना, मतलब होता है अधिक घमंड करना, अधिक घमंड करना, ठीक है भाई। यही काम आप सभी को नहीं करना है भाई, कभी मत करना, कभी भी मत करना अधिक घमंड करना, नहीं तो ऐसा करने वाला व्यक्ति भी व्यक्ति होता है, ना करने वाला भी व्यक्ति व्यक्ति होता है, लेकिन इसका बहुत बुरा परिणाम होता है भाई। आ जाओ नेक्स्ट, जिसका कोई शत्रु पैदा ही ना हुआ हो उसे भाई अजात शत्रु कहते हैं। क्या कहते हैं? अजात शत्रु कहते हैं। अजात शत्रु कहाँ पे, यहाँ पे है, इसका उत्तर सातवें का बी होगा। नेक्स्ट देखिएगा, आग में घी डालना, भाई आग में घी डालते हो भड़काने के लिए आपको, तो देखो कहाँ पे है, क्रोधी को और अधिक उत्तेजित करना, बिल्कुल भाई यह उसका उत्तर होगा, ठीक है। आग बबूला नहीं भाई, यह सब नहीं होगा, हवन करना नहीं भाई, यह सी इसका राइट उत्तर होगा, ठीक है। आठवें का उत्तर क्या हो गया, सी।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। कीचड़ उछालना मुहावरे का सही अर्थ है। कीचड़ उछालना मतलब क्या करना? अपमानित करना भाई, बदनाम करना। राइट उत्तर आपका क्या होगा? नौवें का सी हो जाएगा, नौवें का सी हो जाएगा। अच्छा एक क्वेश्चन बताना, आस, आ, आकाश के तारे तोड़ना, ये तो मैंने बता दिया आपको। आंधी के आम, आंधी के आम क्या होते हैं? आंधी के आम मतलब कि जब आंधी के आम, आंधी के आम, इसका अर्थ क्या होगा बताना जरा। आंधी के आम का मतलब स-, अ, मतलब सामयिक लाभ, मतलब कि समय से कोई चीज़ जो लाभ लाभान्वित करे उसको कहते हैं ना। आँच ना आना का क्या होता है? आँच ना आना ये तो बहुत ही नॉर्मल सभी लोग जानते हैं। आँच ना आना मतलब कि आपत्ति से बच जाना, जो आपत्ति आने वाली हो उससे बच जाना, ठीक है ना। ये प्रश्न पूछा गया था लोअर सबऑर्डिनेट में भाई। यहाँ पे जितने भी प्रश्न मैंने लिया है एक अच्छे बुक से, एक अच्छे स्टैंडर्ड बुक से मैंने लिया है, जो बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है और वैसे भी क्वेश्चन है एक्सपेक्टेड वाले भी, तो आप सॉल्व करते रहिए, आपके सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा फायदा करेगा भाई। अवांछित संवाद अर्थ के लिए उपयुक्त मुहावरा होगा। अवांछित संवाद, अवांछित संवाद मतलब जिसका कोई मतलब ना निकले, मतलब सिर खफाना गलत, अ, देखते चलना बताना, यह भी सही हो सकता है भाई। सिर खाना बताना यह सही होगा कि नहीं। सिर नीचा होना भाई नहीं, ये अपमानित करना होगा। सिर पड़ना यह भी गलत, मतलब उत्तर हमारा बी सही है। देखिए बी और ए इन दोनों में से कोई एक सही हो सकता है, लेकिन जो सही उपयुक्त है ना सिर खाना, यह सही होगा। तो ऐसे प्रश्न भी आपको मिलेंगे, लगेगा दो प्रश्न सही है, मतलब दो उत्तर हैं इसके एमसीक्यू में, दो ऑप्शन सही हो रहे हैं, लेकिन उसमें भी सब, सबसे आपको उपयुक्त देखना है जो सबसे ज़्यादा सही है, मतलब समझ रहे हो ना, मतलब कि जो सबसे एक्यूरेसी जिसका सबसे अच्छा है वही हमको टिक करना है। नेक्स्ट, कागजी घोड़े दौड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? कागजी घोड़े दौड़ाना मतलब क्या? व्यर्थ की लिखा पढ़ी करना भाई, बैठ गए कहीं, अभी आपने सुना होगा कहीं एक बन गया फर्जी आईएएस था, बन गया भैया, वो अपना लिखा पढ़ी करने लगा, सभी लोग उसको आईएएस समझ लिए, बाद में उसको जेल की चक्की पीसनी पड़ी। तो ये चीज़ें होगी। कागज के घोड़े दौड़ाना, कागजी घोड़े दौड़ाना यानी कि व्यर्थ का लिखा पढ़ा करना, लिखा पढ़ी करना। अच्छा एक प्रश्न बताना, आंखों में सरसों फूलना, आंखों में सरसों फूलना मतलब नशे, नशे मतलब कि एक तरह से नशे में होना, आंखों में सरसों फूलना मतलब नशे में होना या फिर विवेक न होना, है ना, अपना सुध बुध खो बैठना। अच्छा आसन डोलना का मतलब क्या होता है? आसन, आसन डोलना, इसका मतलब बताना। आसन डोलना, आसन डोलना का मतलब होगा विचलित हो जाना। क्या हो जाना भाई? विचलित हो जाना, विचलित, विचलित याद रख लेना भाई, विचलित होना, तभी विचलित हो जाना, ठीक है ना, ये चीज़ें दिमाग में रख लेना। नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। गोद में लड़का शहर में ढिढोरा, गोद में लड़का और शहर में ढिढोरा, मुहावरे का सही अर्थ बताइएगा। यहाँ से दस प्रश्न मैं बता देता हूँ, मुहावरे से दस प्रश्न मैं कराऊंगा, अभी तो पहला टेस्ट है ना मुहावरे का, ऐसे आता चलेगा। और टोटल नौ, नौवें नंबर का टेस्ट है, जो लोग डेली कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छी बात है। गोद में लड़का शहर में ढिढोरा, मुहावरे का सही अर्थ बताना क्या होगा। बारहवें का जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? सी होगा। पास में वस्तु रहते हुए भी चारों ओर खोजना, है ना, यह चीज़ें होगी। अच्छा आग बबूला होना मतलब अत्यंत क्रोधित हो जाना, आवाज़ बुलंद करना मतलब विरोध करना होता है, है ना, याद रखना। अच्छा आग फूस का बैर होना, आग फूस का बैर होना मतलब जन्मजात शत्रु होना, समझ रहे हो ना, मतलब कि बिल्कुल आस्तीन का सांप जिसे कहते हो आप, छुपा रहो भाई डंस लो पता ना चले, ऐसी बातें हो जाती हैं। चलो आ जाओ नेक्स्ट।
घी के दिए जलाना मुहावरे का सही अर्थ है। घी के दिए जलाना यानी खुशी मनाना भाई। घी के दिए कब जलाते हो? जब खुशियाँ होती हैं घर में, दीपावली होता है तब जलाते हो, उस समय खुशियाँ रहती हैं। तो वैसे ही घी के दिए कब जलाओगे? जब खुशियाँ आएंगी, जब आप नौकरी पा जाओगे तो अपने से जलाना भाई, अपने लिए, तो खुशी मनाना। नेक्स्ट देखना, सोने में सुगंध का मुहावरा अर्थ क्या होगा? या फिर सोने में सुहागा होता है, यहाँ पे सोने में सुगंध है, तो बताना जरा इसका उत्तर क्या होगा। चौदह का जो राइट उत्तर होगा क्या हो जाएगा फोर्टी में? भाई सोने पे सुहा सुहागा वो दूसरी चीज़ है, और सोने में सुगंध ये दूसरा है। बताना चौदह का जो राइट उत्तर होगा बिल्कुल सुंदर वस्तु में और गुण होना, सुंदर वस्तु में और ज़्यादा गुण हो जाना, भले तो सुंदरता है उसके अंदर और उसके बाद और सारे बहुत सारे गुण हैं उसके अंदर, तो यह क्या होता है सोने में सुगंध, समझ गए ना, सोना तो है ही पहले से, उसके अंदर और सुगंध हो जाना। अच्छा, आंख तरसना का मतलब क्या होता है? देखने को इच्छुक होना, ठीक है ना। अ, जैसे देखते हो ना लोग कहते हैं ना कि कौन सा फूल हो गए हो, गुलरिया का फूल हो गए हो, गुल्लर का। गुल्लर का फूल क्यों कहते हैं लोग? क्योंकि गुल्लर का फूल आप नहीं देख पाओगे। गुलरिया का फूल होना का मतलब कि आप देख नहीं पाओगे गुल्लर का फूल। गुल्लर का फूल क्योंकि रात में बारह बजे उगता है भाई, और यह एक घंटे के लिए मात्र उगता है, जैसे एक बजता है या फिर से अपने रूप में आ जाता है। तो वो कहते हैं ना गुलरिया का फूल होना, मतलब गुलर का फूल कोई देख नहीं पाता है, तो गुलरिया का फूल पूछे चाहे आपसे पूछे आँख का तारा होना, तो वह चीज़ है, समझ गए कि नहीं। तो याद रखना सोने में सुगंध, सोने में सुगंध मतलब सुंदर वस्तु और गुणवान दोनों एक साथ होना। एक बताना आसमान पर थूकना, आसमान पर थूकने का अर्थ क्या होगा? मतलब महापुरुषों का निरादर करना, समझ हो ना, मतलब अपने ऊपर ही अपमानित कर लेना खुद को, है ना, यह चीज़ भी कह सकते हो। अच्छा, आंखें लाल पीला करना मतलब क्रोध हो जाना भाई। आंखें सेंकना, आंखें सेंकना या फिर आंख बचाना, आंख बचाना का मतलब होता है कतराना, मतलब किसी दूसरे से छुप छुपा के चलो, चोरी किए रहो, उसके पैसे लिए रहो, तो मन बना के चलो ससुरा दिख न जाए, नहीं तो फिर पैसे ले लेगा, ठीक है, इस तरह से बातें होती हैं। आंखें जो सेंकना का मतलब होता है देख सुनकर अनुभव करना, ये चीज़ें सही होंगी। चलिए पंद्रह बताइए, आंख का अंधा गांठ का पूरा, इसका क्या होगा, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? पंद्रहवें का जो उत्तर होगा क्या हो जाएगा भाई, बता देना है बी हो जाएगा, यानी कि मूर्ख धनी होना, पहले तो धनी और मूर्ख ऊपर से, यानी आंख का अंधा गांठ का पूरा, यानी पंद्रह का उत्तर बी सही होगा। और प्रश्न कहाँ गए उत्तरी की, भाई सॉरी इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ आप सभी के सभी से, क्योंकि और प्रश्न शायद मैंने पीडीएफ जोड़ा तो लेकिन जुड़ा नहीं लग रहा है, सॉरी इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। देखिए भाई मिस्टेक्स हो जाते हैं कभी कभी, पहली बार हुआ है मुझसे, लेकिन मैं कोशिश करूँगा आगे रहो। आप सभी के लिए पंद्रह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसको दोहराइएगा, रिवाइज करिएगा, है ना, और कल मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन लेकर आऊँगा। धन्यवाद प्रशिक्षु।